नमस्कार किसान भाईयो प्रधान मंत्री किसान शम्मान निधियोजना को लेकर नई अपडेट आ चुकी है प्रधान मंत्री किसान शम्मान निधियोजना की सोल वी किस्त के चार-चार हजार रुपए अकाउंट में भेजे जाएंगे पती पतनी दौनों को मिलेगा लाब पी ایम किसान शमान निधियोजना के नियमों में बदलाव हो चुका है नए नियम जारी हो चुके है किन किसानों को प्रधान मंतरी किसान शमान निधियोजना की 16 किस्ट के 24,000 रुपै किस दिन मिलेंगे चलिए वीडियो को शुरू करते हैं पहले यही था कि एक प्रिवार में एक ही लोग जो है इसका पैंसा ले सकता है लेकिन यहाँ पे अपनी अममी बदलाओ के साथ बड़ी अपडेट आई है किसानों की करीबों की इस्तती को सुधारने के लिए मोधी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है पातर किसानों को 6,000 रुपे जो सालान रासी दी जाती थी उसे बड़ा कर अब 12,000 रुपे कर दिया गया है अब यहां 2,000 रुपे की किस्त के जगाब किसानों को 4,000 रुपे की किस्त मिलेगी सोली किस्ट को लेके अपडेट आ रही है कि सोली किस्ट जो है EKYC को लेकर अंतिम तारीक 31 दिसंबर जारी की गई है 31 दिसंबर से पहले-पहले किसानों को EKYC करवानी होगी EKYC की बिना पैंसन नहीं मिलेगा जैसे EKYC सत्यपन प्रकिरा कंप्रीट होती है अब वो किसान भी रेजिस्टेशन कर पाएंगे जिनके पास जमीन नहीं है लेकिन जो क्रस्ती कारिया पर निर्बर रहते हैं इसके लावा पहले परिवार में एक ही सदस्ट को लाम मिलता था पती ले सकता है या फिर पतनी अब जो है पती और पतनी दोनों अलग-अलग अकाउंट में अपना प्रधान मंत्री किसान शमान निधी हो जिना की किस्त का पैसा ले सकते हैं जैसे ही सोले किस जारी होगी पता है जैसे ही सबस्काइब करने के साथ ही जानकारी पसंदा आए तर वीडियो को लाइक सेर करना बिलकूर ना बूले मिलेंगे साथ जल्दे निए अपडेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जैंद राम-राम